नमस्कार दोस्तों, वाइब्रेंट के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। और आप लोग, हम जो आज का पेपर है तेईस अक्टूबर का जो पेपर है उसकी फर्स्ट पारी का जो सॉल्यूशन है वो लेकर आ रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग रीजनिंग की बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग किसकी बात करने वाले हैं? रीजनिंग की बात करने वाले हैं। और इसमें जो आपसे तेरह क्वेश्चन टोटल पूछे गए हैं और इन जो तेरह क्वेश्चन की बात हम लोग करने वाले हैं एक एक करके, ये तेरह क्वेश्चन आपके जो है वो कौन से हैं वो हम देखने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो पूछा गया है वो आपका किसका तैंतीस नंबर क्वेश्चन है। ये अलग अलग पेपर के कोड के अकॉर्डिंग है। आप लोग देखिए, इसमें नंबर सीरीज का क्वेश्चन पूछा गया है और नंबर सीरीज का जो क्वेश्चन पूछा गया है ये काफी सिंपल है। और देखिए किस तरीके से पूछा है। देखिए, नंबर सीरीज का जो क्वेश्चन है उसमें दिया है कि तीन, तीन के बाद दिया है पंद्रह। देखिए तीन है, तीन के बाद है पंद्रह और पंद्रह के बाद है पैंतीस, पैंतीस के बाद है sixty three, then question mark sign है और फिर वन फोर्टी थ्री है। तो यहां पर देखिए ये सीरीज है वो प्लस की सीरीज है, तीन से पंद्रह है, ये क्या है प्लस बारह है, और पंद्रह से पैंतीस है, ये आपका क्या है प्लस बीस है। और देखिए पैंतीस से तिरसठ की अगर हम लोग बात करें, बैक करो, देखिए ये आपका जो 35 से तिरसठ की बात करें हम लोग यहाँ पर, तो ये आपका जो है वो प्लस अट्ठाईस है। इसका मतलब यहाँ ये आठ का डिफरेंस है। देखिए 12 से 20 ये प्लस आठ है और 20 से 28 की बात करें तो ये भी प्लस एट है। तो अगली जो स्टेप है उसमें आप लोग प्लस एट करने वाले हैं और ये आपका जो है नंबर आने वाला है प्लस थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स करें तो ये आपका क्या आएगा नाइनटी नाइन आने वाला है। और अगर इसको आगे कंटिन्यू करते हैं तो ये प्लस आठ, और देखिए प्लस आठ का मतलब ये होगा प्लस चौवालीस, तो आपका वन फोर्टी थ्री आ जाएगा। अगला नंबर जो आपको वन फोर्टी थ्री दिया हुआ है, इसका मतलब ये क्वेश्चन मार्क साइन की जगह पर आपका 99 आने वाला है, जो कि आपको ए ऑप्शन में दिया गया है। तो इस नंबर सीरीज के जो क्वेश्चन का आंसर है वो आपका है 99 है, जो कि प्लस की सिंपल सीरीज है। इसमें प्लस किया गया है, प्लस बारह है, प्लस बीस है, प्लस अट्ठाईस है, प्लस छत्तीस है, प्लस चौवालीस है। ये आठ आठ का डिफरेंस है, तो ये प्लस एट प्लस एट है, जिसको हम मल्टीपल टाइम डिफरेंस भी लिख सकते हैं। सिंपल सीरीज है, प्लस की सीरीज है। ओके, तो ये आपका पहला क्वेश्चन था। फिर देखिए हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा गया है, वो पूछा गया है कि आपको बोला है कि प्लस और माइनस को तथा आठ और सात को परस्पर बदलने के बाद कौन सा समीकरण सही होगा? तो आपको ऑप्शन में समीकरण दिए हुए हैं और आपको ये देखना है कि कौन सा ऑप्शन है वो ठीक होने वाला है और आपको चेंज है वो क्या करना है, प्लस और माइनस को करना है। तो आप इसको ऑप्शन से सॉल्व करने वाले थे कि कौन से ऑप्शन को हम लोग यहाँ पर जो है प्लस और माइनस को भी चेंज कर लें और साथ ही साथ किसको चेंज कर लें, आठ और सात को। तो देखिए यहाँ पर ये प्लस और माइनस को अगर चेंज करते हैं और आठ और सात को चेंज करते हैं तो ये आपका यहाँ पर इंटू टू और इक्वल्स टू जीरो। तो देखिए ये आप कहने वाले हैं कि सबसे पहले मल्टीप्लीकेशन ये 14 है और 6 माइनस फोर्टीन प्लस एट, तो ये इक्वल्स टू जीरो होने वाला है क्योंकि 8 प्लस है, आप लोग कहेंगे 14 माइनस चौदह और ये आपका क्या आने वाला है जीरो। इसका मतलब इसमें डी ऑप्शन है वो आपका ठीक था, जिसमें ये लिखा हुआ था कि 6 plus eight into two minus seven equals to zero. ये आपका जो है डी ऑप्शन इसमें ठीक था, जिसमें प्लस और माइनस को आपस में इंटरचेंज करना था तथा और किसको चेंज करना था, आठ और सात है, ये दो नंबर भी आपस में चेंज करने थे, जिनको अगर चेंज किया जाए तो आप लोग कहने वाले हैं कि ये जो डी ऑप्शन है वो आपका क्या होने वाला है, ठीक होने वाला है। तो ये जो आपने पेपर मिला है उसमें क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर था, उसमें क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है। फिर देखिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन दिया है, एक वर्ड दिया है कि पार्क का कोड दिया हुआ है। देखिए आपको यहां पर पार्क वर्ड दिया है और इस पार्क का जो कोड दिया हुआ है वो आपको दिया हुआ है फाइव थ्री नाइन फोर, ओके। और उसके बाद दिया हुआ है शर्ट का, देखिए शर्ट वर्ड है, इसका जो कोड दिया हुआ है वो है वन सेवन सिक्स नाइन एट है। और फिर आपको एक पंडित वर्ड है, इसका कोड दिया हुआ है और इसका जो कोड दिया हुआ है वो है five three two zero six eight. और उसके बाद आपसे पूछा गया है वो निशार वर्ड का पूछा गया था, तो इसमें देखिए निशार वर्ड में वही अल्फाबेट लेटर हैं, आप अच्छे से देखिए कि निशार जो वर्ड है उसमें वही अल्फाबेट लेटर हैं जो कि आपके जो वर्ड दिए गए हैं उनमें है। इसका मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ ये पोजिशनल कोडिंग डिकोडिंग होती है, जिसमें आपको क्या करना था, सिर्फ और सिर्फ कॉपी पेस्ट करना था। देखिए आप कंफर्म भी कर सकते हैं, जैसे इसमें ए है वो सेकंड पोजीशन पर है, इसमें सेकंड पर है, तो दोनों में देखिए सेकंड पर क्या लिखा हुआ है, थर्ड लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है। तो आप यहां से निशार के लिए देखिए एन का कोड, तो यहां से एन का आपके पास कोड है वो क्या आएगा, टू आने वाला है। और फिर देखिए आई, तो आई ये थर्ड लेटर है, इसमें थर्ड नंबर पर सिक्स लिखा है तो ये सिक्स आ गया है। उसके बाद देखिए एस लिखना है तो एस का क्या हो गया है, वन हो गया है, ये वन है। उसके बाद एच का, तो देखिए एच है उसका क्या आने वाला है, सेवन आने वाला है। और ए है उसका कोड यहां से आप लोग देखेंगे तो ये क्या है, थ्री है, तो ये ए का कोड थ्री। और आर की बात करें तो देखिए आर का कोड क्या है, नाइन है, जो कि आपको कौन से ऑप्शन में दिया गया है वो आप चेक करेंगे तो देखिए ये बी ऑप्शन में आपको दिया हुआ है, तो ये निशार वर्ड का कोड होने वाला है। ओके, सिंपल कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछा गया है और ये जो क्वेश्चन है काफी सिंपल है। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग।
अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये मिसिंग नंबर टेबल में एक संख्या है, वो आपसे पूछी गई है कि कौन सा नंबर है वो यहाँ पर आने वाला है। तो इसमें देखिए ये नंबर दिए हुए हैं दो, उसके बाद दिया है चार, आठ और ये तीस। तो आप डेफिनेट यहाँ पर तीस लाने वाले हैं और वो किन से, दो चार आठ से लाने वाले हैं। तो ये इस तरीके से हो जाएगा। ये दो नंबर है, इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे कि चार गुणा आठ है, इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे बत्तीस और माइनस ये जो नंबर आपका ये दो करेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, तीस। और देखिए यहाँ पर भी आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, सात गुणा पांच पैंतीस और ये जो एक है वो माइनस करने वाले हैं तो ये चौंतीस आ गया। आप यहां से कहने वाले हैं कि इन दो नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह गुणा दो बाईस माइनस छह कहेंगे तो सोलह, जो कि सी ऑप्शन में आपको दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका सोलह होने वाला था, जिसमें आप लोग मिसिंग नंबर का पूछा गया था, क्वेश्चन मार्क साइन की जगह पर आपको बताना था कौन सा नंबर आने वाला है। तो काफी सिंपल है, दो नंबर को मल्टीप्लाई किया था, एक नंबर आप जो है वो माइनस किया था। ओके, तो देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है वो आपसे पूछा गया है, ये सीरीज का ही क्वेश्चन है लेकिन अल्फाबेटिकल सीरीज का है, जिसमें दिया हुआ है देखिए जी एफ ई फिर स्पेस दिया हुआ है आई जी। इसका तरीका ये होता है कि इसमें आप लोग कितने अल्फाबेट लेटर हैं वो काउंट कीजिए पहले। तो यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे कि चार अल्फाबेट लेटर एटलीस्ट इसमें है, तो चार से पेयर बनाए तो इसका जी और इसका आई मतलब नहीं है तो पांच से बनाते हैं। तो देखिए इसका जी है, ये जी है, तो आप यहाँ पर देखिए सेकंड एफ आ रहा है, इसका मतलब ये सेकंड एफ, इसका थर्ड ई आ रहा है, इसका भी ई है, उसके बाद डबल आई, तो देखिए ये आपका डबल आई हो गया। इसका मतलब पैटर्न बन गया जी एफ ई डबल आई, और देखिए ये जी एफ ई डबल आई और ये जी एफ ई डबल आई। तो देखिए यहाँ जो ब्लैंक स्पेस है उसमें आने वाला है I F ji I E, जो कि आपको फर्स्ट ऑप्शन में दिया गया है। देखिए ये दिया हुआ है I F G I E, first option इसका आंसर होने वाला है। इसमें दिया हुआ है कि I F जी आई, क्योंकि ये जो ब्लैंक स्पेस है उनकी जगह पर आपका आने वाला है I F G I E, ताकि ये सीरीज बन जाएगी पांच अल्फाबेट लेटर। जो पैटर्न बन रहा है वो ये है यहाँ पर कि G F E double I G F E double I, ये पैटर्न बन रहा है। तो ये एक सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था। फिर हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है वो यहाँ पर नॉन वर्बल सीरीज को लेकर पूछा गया है। बोला है कि दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जो चार समस्या आकृतियों द्वारा स्थापित श्रेणी को जारी रखेगी। अब इसमें देखिए आप ये सीरीज का क्वेश्चन है, नॉन वर्बल सीरीज का है, जिसमें देखिए ये जो आकृति है, आप ये देखिए ये जो आकृति है ये यहाँ पर रोटेट हो रही है और ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रही है। देखिए इस फिगर से फर्स्ट से सेकंड में बात करें तो ये आकृति रोटेट हो रही है और ये जो एरो है वो फिक्स है, वो रोटेट नहीं हो रहा है। फिर देखिए हम लोग यहाँ इस आकृति की बात कर रहे हैं, ये जो है ये फिक्स है, इसमें रोटेट हो रही है एंटी क्लॉकवाइज। और फिर देखिए इससे सेकंड से थर्ड में ये क्या है, फिक्स है।
देखिए सेम है ये आकृति। और देखिए थर्ड से फोर्थ में ये फिर से क्या हो रही है, रोटेट हो रही है एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री से हम लोग कह सकते हैं। तो अब ये क्या होने वाली है, फिक्स होने वाली है, मतलब ऐसी ही आकृति मिलने वाली है। तो ऐसी ही सेम आकृति देखिए इन दो ऑप्शन में, इन दो ऑप्शन में। अब एरो की बात करते हैं तो देखिए एरो की बात करें तो इसमें एरो फर्स्ट में आपकी जो है फर्स्ट से सेकंड में एरो फिक्स है, कोई चेंजेज नहीं है। लेकिन देखिए सेकंड से थर्ड में आपकी 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट हो चुकी है, अब ये फिक्स है। देखिए थर्ड से फोर्थ में फिक्स है, तो अब फिर से रोटेट होगी 90 डिग्री क्लॉकवाइज और 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट होगी। इसका मतलब ये ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है जो किसी ऑप्शन में दिया हुआ है। तो ये जो है ये आपका आंसर होने वाला है। ओके, देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा है वो ये पूछा है कि एक आदमी है, उसका फेस है वो उत्तर पश्चिम दिशा की ओर है। डायरेक्शन की बात की जाए तो सामने की तरफ हमेशा उत्तर दिशा लेते हैं, पीछे की तरफ हमेशा दक्षिण दिशा लेते हैं। और देखिए राइट हैंड की तरफ ये आपकी पूर्व दिशा है जिसको ईस्ट ई से लिखते हैं, और लेफ्ट हैंड की तरफ पश्चिम जिसको वेस्ट डब्ल्यू से लिखते हैं। ये डायरेक्शन हम लोग इसी तरीके से लेते हैं। ये जो डायरेक्शन है ये डायरेक्शन होगी नॉर्थ ईस्ट, और ये जो डायरेक्शन है साउथ और ईस्ट के बीच की ये साउथ ईस्ट होने वाली है, और ये जो डायरेक्शन है ये साउथ वेस्ट है, और ये जो डायरेक्शन है वो क्या है, नॉर्थ वेस्ट है। अब देखिए ये कह रहा है कि एक आदमी 90 डिग्री तो क्लॉकवाइज, पहले बोला है कि 90 डिग्री क्लॉकवाइज, then 135 degree anti clockwise. तो आपको पता है कि जितने डिग्री क्लॉकवाइज होता है उतने ही डिग्री एंटी क्लॉकवाइज हो तो वो आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो यहां से हम जो 90 डिग्री क्लॉकवाइज है, ये जो 90 डिग्री क्लॉकवाइज है इससे हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं। क्या कैंसिल आउट कर सकते हैं, ये जो 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज कह रहा है यहां से हम लोग कैंसिल कर सकते हैं, सेम वैल्यू कैंसिल कर सकते हैं। तो देखिए 90 डिग्री क्लॉकवाइज से यहाँ 90 एंटी क्लॉकवाइज कैंसिल करेंगे तो अब हमारे पास वैल्यू बचेगी 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। इसका मतलब देखिए स्टार्टिंग की जो डायरेक्शन है वो आपको दे रखी है कि उत्तर पश्चिम की ओर मुख किए हुए, नॉर्थ वेस्ट की तरफ मुख किए हुए है। तो देखिए ये आपकी नॉर्थ वेस्ट है और यहां से आपके पास सिर्फ और सिर्फ ये बचा है कि 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। तो ये आपका एंटी क्लॉकवाइज पैटर्न होता है, ये एंटी क्लॉकवाइज पैटर्न है। यहां से 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो ये आपको वेस्ट पश्चिम दिशा मिलने वाली है। इसका मतलब यहां आपका आंसर ए होने वाला है। आपसे पूछा था कि वह किस दिशा में मुख करके खड़ा है, तो आप कहने वाले हैं यहाँ पर पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके खड़ा है। तो ये आपका डिस्टेंस और डायरेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया था जो कि काफी सिंपल है। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करें हम लोग तो अगला क्वेश्चन बोला है कि 32 विद्यार्थी उत्तर की ओर मुख करके एक पंक्ति में बैठे हैं। आपको ये दिया हुआ है कि टोटल जो स्टूडेंट है वो आपके पास कितने हैं, 32 हैं, ये आपको दिया हुआ है। और बोला है कि यदि नेहा बाएं छोर से 14 नंबर पर है तो उसका दाहिने छोर से स्थान क्या होगा। देखिए ये आपकी रो है और इसमें ये नेहल है, और इसका जो स्थान है वो लेफ्ट एक्सट्रीम एंड से बाएं छोर से आपको दिया है 14, और आपसे ये पूछा है कि उसका दाएं से स्थान क्या होगा, तो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन चेंज करवा रहे हैं। अब डायरेक्शन चेंज करने का तरीका ये होता है कि जितने भी व्यक्ति होते हैं उससे एक ज्यादा में से माइनस करते हैं। अगर लेफ्ट से माइनस करोगे, बाएं से माइनस करोगे तो दाएं से आ जाएगा, और दाएं से माइनस करेंगे तो बाएं से आ जाएगा। अब यहाँ पर जो व्यक्तियों की संख्या है वो आपको दी हुई है कि बत्तीस, आपको दिया हुआ है कि बत्तीस विद्यार्थी हैं, तो आप बत्तीस से एक एक्स्ट्रा कितने में से माइनस करने वाले हो, बोलो तैंतीस में से, और तैंतीस में से माइनस किया जाए, कितना माइनस किया जाए, फोर्टीन। तो देखिए ये आपका जो फोर्टीन है वो बाएं से स्थान दिया हुआ था, ये जो बाएं से स्थान दिया हुआ था, और ये टोटल से एक ज्यादा में से माइनस करते हैं, टोटल से एक ज्यादा में से माइनस करते हैं तो आपके पास दाएं से स्थान आने वाला है, दाएं से स्थान आने वाला है। और अगर ये दाएं से स्थान देखें तो यहाँ 14 माइनस करेंगे तो ये आपके पास जो है वैल्यू ये आने वाली है 19। इसका मतलब आपके पास ये दाएं से जो स्थान है वो क्या होने वाला है, 19 होने वाला है। तो आप कहेंगे कि यहाँ जो आपका दाएं से स्थान है वो क्या आने वाला है, 19वां। आप यही ध्यान रखें कि डायरेक्शन चेंज करने के लिए जितने भी व्यक्ति हैं उससे एक ज्यादा में से माइनस करते हैं, और बाएं से माइनस करेंगे तो दाएं से, और दाएं से माइनस करेंगे तो बाएं से, टॉप से माइनस किया जाए तो बॉटम से, और बॉटम से माइनस किया जाए तो टॉप से आ जाएगा। ओके, चलो देखो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो सिंबल को लेकर है, बोला है कि समीकरण को सही बनाने के लिए इसमें कौन से दो चिन्हों को आपस में बदलना चाहिए। और देखिए आपकी समीकरण ये है कि 20 प्लस 5 भाग 20 गुणा 8 माइनस क्या है 20 इक्वल्स टू क्या बोल रहा है 38। तो देखिए यहां पर प्लस और माइनस को आपस में हम लोग चेंज करते हैं, तो ये देखिए 20 माइनस 5 भाग 20 गुणा 8 और ये प्लस क्या आने वाला है 20। अब अगर इसको सॉल्व किया जाए तो देखिए अगर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो यहां पर ये सबसे पहले डिवीजन सॉल्व होने वाला है, और डिवीजन सॉल्व होगा तो हम लोग इसे लिखने वाले हैं 20 माइनस पांच बटे बीस गुणा आठ। तो अगर इसको कैंसिल आउट किया जाए तो देखिए पांच से हम लोग कैंसिल आउट करेंगे चार, चार से ये कितना हो गया दो, इसका मतलब 20 और 20 40 माइनस दो, और 40 माइनस दो यहां पर क्या आ गया 38, और ये भी किसके इक्वल बोला है 38 बोल रहा है। इसका मतलब अगर प्लस और माइनस के सिंबल को आपस में चेंज किया जाता है तो ये वैल्यू आपकी 38 आने वाली है, जो कि आपको सी ऑप्शन में दिया गया है। तो अगर इसमें आप प्लस और माइनस के सिंबल को आपस में चेंज करते तो आपका आंसर 38 मतलब जो इक्वेशन है वो ठीक हो जाती। ठीक है, तो आप प्लस और माइनस को चेंज करने वाले थे, यहां पर सी ऑप्शन में दिया हुआ है। ओके, चलो देखो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें आपका डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जो है कुछ वर्ड दिए गए हैं, इनको अरेंज करना था। और देखिए वर्ड जो दिए हुए हैं उसमें फर्स्ट लेटर है वो आपका सभी का अल्फाबेट लेटर जो है वो क्या है, सी है। तो यहां पर मैं आपके वर्ड हैं वो लिख रहा हूं। देखिए और इसमें जो फर्स्ट लेटर है वो सब में सेम है, कोई दिक्कत नहीं है, तो सेकंड के अकॉर्डिंग प्रायोरिटी दी जाती है। और अगर सेकंड सेम है तो किसके अकॉर्डिंग प्रायोरिटी दी जाती है, थर्ड के अकॉर्डिंग प्रायोरिटी दी जाती है। तो देखिए आपको पूछा क्या गया है ये भी आपको देखना है। इसमें ये पूछा गया है दूसरा शब्द का चयन करना है। अगर इनको डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अगर व्यवस्थित किया जाए तो आपका जो सेकंड वर्ड है वो क्या आने वाला है, ये आपको बताना था। तो देखिए इसमें फर्स्ट लेटर देखिए आप लोग, फर्स्ट लेटर है वो सबका सी है, तो इसके बेस पर डिसाइड नहीं किया जा सकता। अब सेकंड के बेस पर डिसाइड करेंगे। तो सेकंड देखिए इन तीन में तो ए है और एक में एच है, तो एच बाद में आता है, इसका मतलब ये तो चार नंबर पर आने वाला है और ये जो तीन है वो स्टार्टिंग में आने वाले हैं। अब यहाँ तीनों का सेम अल्फाबेट लेटर है, तो देखिए ये देखिए आर है वो भी क्या है, सेम है। अब आप आर अगर सेम है इसका मतलब ए और डी, तो ये ए है पहले आएगा फिर डी आएगा, तो फर्स्ट ये आने वाला है, फिर ये सेकंड आने वाला है, ये थर्ड। आपसे पूछा था दूसरे शब्द का चयन कीजिए, तो देखिए दूसरा जो शब्द है वो ए ऑप्शन में आपको दिया गया है, ये डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज करना था, काफी सिंपल क्वेश्चन था। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है कि इनमें से एक है वो असंगत का चयन करना है, ऑड मैन आउट निकालना है, आपको एक डिफरेंट है वो डिफरेंट बताना है। तो देखिए यहाँ पर जितने भी नंबर दिए गए थे, ये जो सेकंड नंबर है एक सौ पिचानवे है वो तेरह से डिवाइड हो रहा है। यहाँ पर जो एक सौ पिचानवे नंबर है, ये जो नंबर है वो तेरह से डिवाइड हो रहा है पंद्रह बार। देखिए एक सौ पिचानवे है वो थर्टीन से कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। और एक सौ तैंतालीस है, ये भी एक सौ तैंतालीस ग्यारह से क्या होता है, कंप्लीटली डिवाइड होता है। हम ये कहने वाले हैं कि तेरह गुणा ग्यारह है। और देखिए ये पैंतीस है, वो पैंतीस भी किससे, पांच से डिवाइड हो रहा है, कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है। और ये जो है ये डिवाइड नहीं हो रहा है, इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पर आंसर होने वाला था, क्योंकि सिक्सटी सेवन है वो सेवन से डिवाइड नहीं होता है। तो यहां पर आप लोग कहने वाले थे जो डिफरेंट है वो क्या है, सेवन और सिक्सटी सेवन है, क्योंकि इसमें जो 67 है वो 67 आपका 7 से डिवाइड नहीं हो रहा है, तो ये आपका सी ऑप्शन था। फिर देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें दिया है कि पिंकी ने राकेश से अधिक अंक प्राप्त किए। ये रैंकिंग से ऑर्डर एंड रैंकिंग का क्वेश्चन था, जो कि बोला है कि पिंकी ने राकेश से अधिक अंक प्राप्त किए। तो देखिए ये पिंकी है, इस पिंकी ने राकेश से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। और फिर बोला है कि यामी ने डिंपल के बराबर, इसका मतलब देखिए ये आपको दिया हुआ है कि यामी और जो डिंपल है इनके जो मार्क्स हैं वो इक्वल हैं। फिर बोला है ललिता ने मंजू से कम अंक प्राप्त किए। देखिए ललिता है, उस ललिता ने कम मार्क्स किए प्राप्त, आपको बोला है कि ललिता ने मंजू से कम मार्क्स प्राप्त किए, तो देखिए ये मंजू है, मंजू से कम अंक प्राप्त किए। राकेश ने यामी से अधिक है, देखिए राकेश ने अधिक अंक प्राप्त किए किससे, यामी से। और देखिए यामी और आपको पता है डिंपल दोनों के इक्वल हैं, तो हम लोग यहां कह सकते हैं कि यामी और डिंपल इनके इक्वल हैं, तो ये यामी और डिंपल आ गए।
अब कह रहा है कि राकेश ने यामी से अधिक और मंजू ने डिंपल से कम अंक प्राप्त किए। देखिए मंजू ने डिंपल से कम अंक प्राप्त किए तो ये डिंपल है, इन दोनों के मार्क्स तो इक्वल है। डिंपल से कम अंक प्राप्त किए, इसका मतलब ये कौन है, मंजू। और देखिए मंजू से कम अंक प्राप्त किसने किए हैं, ललिता ने। अब इन सब की रैंकिंग आ गई है, तो आप लोगों से ये पूछा है कि इनमें से किसने सबसे कम अंक प्राप्त किए। सबसे कम अंक ललिता ने प्राप्त किए हैं। देखिए तो ललिता जो है वो आपको कौन से ऑप्शन में, यहां पर सी ऑप्शन में दी गई है, तो यहां पर ललिता है, उस ललिता ने सबसे कम अंक प्राप्त किए हैं। तो एक क्वेश्चन आपका ये ऑर्डर और रैंकिंग को लेकर था, काफी सिंपल क्वेश्चन था। अब देखिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तो वो आपसे पूछा गया है, लास्ट क्वेश्चन ये था कि एक तस्वीर में एक लड़की की ओर इशारा करते हुए सुनीता ने कहा, यहां पर कहने वाली कौन है, सुनीता कहने वाली है, और एक लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा है। अब क्या कहा है देखो कि वह नीलम की माता है, मतलब जिसके बारे में वो इशारा कर रही है, जिसका परिचय करा रही है, लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा वो लड़की, वह लड़की नीलम की माता है। तो देखिए ये वो लड़की है जिसका परिचय कराया गया है, ठीक है। ये आप अच्छे से देखें कि ये कहा गया है कि वह नीलम की माता है। ये जो लड़की है ये माता है किसकी, नीलम की। देखिए ये नीलम की माता है और नीलम के पिताजी मेरे पुत्र है, नीलम के पिताजी, तो देखिए ये नीलम है, ये नीलम की माता है, तो माता का पति ये क्या हो गए, नीलम के पिताजी। अब ये जो नीलम के पिताजी हैं ये पुत्र हैं किसके, सुनीता कह रही है मेरे पुत्र है, इसका मतलब ये कौन हो गई, सुनीता। अब आपसे क्या पूछा है, देखिए आपसे बोला है कि सुनीता किस प्रकार तस्वीर में लड़की से संबंधित है, तो ये सुनीता, और तस्वीर में लड़की से पूछा है तो लड़की के पति की मां, और पति की मां मतलब सास, जो कि आपको ए ऑप्शन में दिया गया था। तो ये काफी सिंपल क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन से था, ये भी आप आसानी से कर सकते थे। तो ये आपके पास तेरह क्वेश्चन है जो कि रीजनिंग से पूछे गए हैं और इनको आपने देखा है। अब आप लोग चेक करने वाले हैं इनमें से कितने आपके ठीक हैं। अब आप लोग मैथ्स का सॉल्यूशन है वो देखने वाले हैं। ओके।
नमस्ते, गुड मॉर्निंग क्लास। वाइब्रेंट परिवार के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से CET पेपर 23 के सॉल्यूशन के यानी 23 तारीख के सॉल्यूशन के साथ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने रीजनिंग का पेपर देख लिया, ठीक है। अब ये अपन मैथ्स का देखें, उसके बाद इंग्लिश और जीके का भी आप देखोगे कंटिन्यू, ठीक है। कंटिन्यू बने रहिए। यदि सेशन अच्छा लगे तो लाइक करना और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको शेयर भी करना, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं मैथ्स का सॉल्यूशन। देखिए ध्यान से, <clears throat> फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है कि एक वस्तु को अठारह सौ रुपए में बेचने पर 25% का लॉस हो रहा है, यदि उस वस्तु को बत्तीस सौ रुपए में बेचा जाता है तो प्रॉफिट कितना होगा वो हमें बताना है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिए पहला क्या बोला गया, पहला स्टेटमेंट ये है कि अठारह सौ रुपए में यदि बेचा जाए, यदि उसे अठारह सौ रुपए में बेचा जाए, <clears throat> ठीक है, ध्यान से देखिए, <clears throat> अठारह सौ रुपए में यदि बेचा जाए तो उसको 25% का लॉस हो रहा है। इसका मतलब यदि अपन कोई भी चीज का सीपी या कोई कंप्लीट चीज मान के चले तो वो क्या मान के चलते हैं, 100% मान के चलते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, यदि यहाँ पे 25% का लॉस हो रहा है तो इस चीज को बेचा कितने में गया, उस वस्तु को बेचा कितने गया, कितने में गया, 75% पे बेचा गया, और उसी की वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है, अठारह सौ रुपए दे रखी है, अठारह सौ रुपए आ गई, ठीक है ना।
तो यहां से यदि अपन बात करें तीन से कैंसिल करें <coughs> पच्चीस बार चला जाएगा ये पच्चीस परसेंट, और यहां से तीन से कैंसिल करेंगे तो छह सौ हो जाएगा। इसका मतलब हमें अपना टारगेट क्या है, सौ परसेंट की वैल्यू निकालना अपना टारगेट है। सौ परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, अपने पास सीपी फाइंड हो जाएगा, उस, उस वस्तु का सीपी कितना होगा वो हमें फाइंड हो जाएगा। तो यहां से यदि सौ परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो इसका मतलब पच्चीस परसेंट की वैल्यू अपन ने यहां से कितनी निकाल दी, छह सौ रुपए निकाल दी। तो सौ परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए इधर भी चार से मल्टीप्लाई किया तो इधर भी क्या कर दे, चार से मल्टीप्लाई कर दे। इधर कितना हो जाएगा, पच्चीस इंटू चार कितना हो जाएगा, सौ परसेंट हो जाएगी। और सौ परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, छह इंटू चार कितना हो जाएगा, चौबीस सौ रुपए। इसका मतलब क्या हो गया कि उस वस्तु का जो सीपी है वो कितना आ जाएगा अपने पास, चौबीस सौ रुपए आ जाएगा, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए, चौबीस सौ रुपए किसी वस्तु का सीपी है, चौबीस सौ रुपए किसी वस्तु का सीपी है, उस वस्तु को बेच कितने में रहे अपन, बत्तीस सौ रुपए में बेच रहे हैं, एसपी कितना हो जाएगा, बत्तीस सौ रुपए यदि बेचे तो उस कंडीशन में प्रॉफिट कितना होगा या लॉस कितना होगा वो हमें बताना है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिए, चौबीस सौ की चीज बत्तीस सौ में बेच रहे हैं, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, आठ सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। कितने का प्रॉफिट हो रहा है, आठ सौ का। डिवाइड में क्या करेंगे, सीपी हमेशा प्रॉफिट या लॉस हमेशा किस पे आता है, सीपी पे कैलकुलेट करते हैं अपन, ठीक है ना। तो यहां से कितना हो जाएगा, चौबीस सौ रुपए हो जाएगा, सीपी डिवाइड में करेंगे, ठीक है ना। और परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करते हैं अपन, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहां से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे और यहां से तीन से कैंसिल हो जाएगा, और हंड्रेड अपॉन थ्री का मतलब कितना हो जाएगा, thirty three is to one by three percent हो जाएगा, ठीक है ना। तो इतना इसका मतलब thirty three point three percent का आपको क्या आ जाएगा, ऑल ओवर प्रॉफिट हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा आपका, ठीक है ना। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, एक गार्डन रोलर का व्यास दो पॉइंट आठ मीटर है और लंबाई चार मीटर है। यदि यह तीस सेकंड में पांच परिक्रमण पूरे करता है तो पांच मिनट में वह कितने कितना क्षेत्रफल तय करेगा वो हमें बताना है, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा क्या है, इजी क्वेश्चन है। हमें पता है कि जब भी कोई रोलर होगा, रोलर हमेशा किस शेप का होता है, बेलनाकार शेप का होता है, ठीक है ना। अब जो एरिया जो कवर करेगा वो इस, यानी जो कर्व सरफेस एरिया उसके बराबर एरिया कवर करेगा, जो इसका कर्व सरफेस एरिया उसके बराबर एरिया कवर करेगा एक राउंड में, ठीक है ना। जब एक रोटेशन पूरा करेगा, वो एक राउंड पूरा करेगा तो उस कंडीशन में कितना एरिया कवर होगा, इसके कर्व सीएसए के इक्वल टू एरिया क्या करेगा, वो कवर करेगा। और हमें पता है कि जो बेलनाकार फिगर है उसका सीएसए कितना होता है, टू पाई आर एच। यदि इसकी रेडियस अपन आर मान के चले और हाइट यदि अपन एच मान के चले तो इसका सीएसए कितना हो जाएगा, टू पाई आर एच। इसका मतलब ये जो रोलर होगा, <coughs> ये जो रोलर है वो एक राउंड पूरा करने में कितना एरिया कवर करेगा, two pi R H area cover करेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि टू इंटू पाई की value twenty two upon seven put कर दी यहां से, आर रेडियस कितनी देर की, यदि इसका डायोमीटर दो, दो पॉइंट आठ है तो पूरी इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, वन पॉइंट फोर मीटर हो जाएगी, और इसकी लंबाई, इसका मतलब हाइट कितनी हो जाएगी, चार मीटर हो जाएगी, ठीक है ना। ये अपन ने इसका क्या निकाल लिया, <coughs> ये अपन ने यहां से क्या निकाल लिया, इसका एक राउंड पूरा करने में कितना एरिया कवर करेगा वो निकाल लिया अपन ने, ठीक है ना। अब क्या कर रहा है वो, क्या बोल रहा है कि वो 30 सेकंड में 5 परिक्रमण पूरे करता है। इस तरह से यदि एक राउंड पूरा करने में इतना एरिया कवर करता है तो 5 परिक्रमण पूरे करने में कितना एरिया कवर करेगा, इधर भी 5 से मल्टीप्लाई कर दिया। ये जो टाइम है वो कितना, 30 सेकंड। 30 सेकंड का मतलब क्या हो गया, एक बटे दो मिनट, एक बटे दो मिनट, एक बटे दो मिनट में कितना एरिया कवर करता है ये, इतना एरिया कवर करता है। हमें पूछा क्या गया है, 5 मिनट में कितना एरिया कवर करेगा, तो यहां से 1 मिनट का निकाल लीजिए पहले, 1 मिनट में कितना एरिया कवर करेगा, 1 मिनट में एरिया कवर करेगा, यहां से कैंसिल ही कर लीजिए, 2 से चला जाएगा ये, यहां से ऐसे कर लो इसको, एक पॉइंट चार इंटू पांच से मल्टीप्लाई करिए, 5 चला जाएगा और 5 से 5 चला जाएगा यहां से, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए क्या है, बाईस चौके अट्ठासी, बाईस दो चौवालीस, चौवालीस और 4 कितना हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। इसका मतलब एक डिस्टेंस कवर करने में उसको टाइम कितना लगेगा, 1 मिनट, सॉरी, ठीक है ना, एक सौ छिहत्तर लग जाएंगे, ठीक है ना। अब हमें पूछा क्या गया है, बाईस दो चौवालीस और चौवालीस इंटू चार, ठीक है, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। एक मिनट में कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है वो, एक बटे एक बटे दो मिनट में, सॉरी, एक बटे दो मिनट में कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, एक सौ छिहत्तर मीटर की डिस्टेंस कवर कर रहा है, मीटर स्क्वायर एरिया कवर कर रहा है वो, ठीक है ना। तो यहां से एक मिनट में कवर, एक मिनट में निकालने के लिए कितना करेंगे, एक मिनट में निकालने के लिए इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ये डिवाइड का दो, दो है वो यहां चला जाएगा, दो into one seventy six metre square area क्या करेगा वो कवर करेगा। हमें निकालना कितने के लिए, 5 मिनट के निकालना है, इसके लिए इधर में इधर भी किससे मल्टीप्लाई कर दिया, 5 से किया, तो इधर भी क्या कर दो, 5 से मल्टीप्लाई कर दो। इसका मतलब कितना हो जाएगा, 5 इंटू दो मिलकर कितना हो जाएगा 10, और 10 को सत्रह एक सौ छिहत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, 1760 मीटर स्क्वायर एरिया क्या करेगा वो कवर करेगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, <coughs> ये अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। आपको एक सीरीज दे रखी है, दो अपॉन फैक्टोरियल थ्री प्लस चार अपॉन फैक्टोरियल पांच प्लस छह अपॉन फैक्टोरियल सात प्लस <coughs> डैश डैश डैश, इसके इक्वल वैल्यू क्या होगी वो हमें बतानी है, ठीक है ना। ध्यान से देखना, अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या लिख सकते हैं इसको, दो फैक्टोरियल, पहले इस टर्म को पहचानिए कि किस फॉर्म में लिखा गया है। या, यहां से अपन क्या कर सकते हैं, यदि दो कॉमन लेके चले तो यदि दो कॉमन ले, इस एक टर्म को लिख रहा हूं मैं पहले, दो बटे फैक्टोरियल तीन लिख रहे हैं, ठीक है ना। यदि यहां से अपन दो कॉमन ले, ठीक है, दो कॉमन लेंगे तो यहां क्या आएगा, एक आएगा, और यहां डिवाइड में कितना चल रहा है, तीन फैक्टोरियल है, ठीक है ना। अब ये किस फॉर्म में चल रहा है ध्यान से देखना, ये है, ये इस फॉर्म में है two n upon two n plus one, और इसमें क्या नीचे क्या लगा है, फैक्टोरियल लगा है। ये जो सारी की सारी जितनी भी टर्म्स है वो क्या है, इस फॉर्म में है, ठीक है ना, ये इस फॉर्म में बन रही है। टू एन की वैल्यू यदि वन वन पुट करेंगे तो टू इंटू वन वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, और टू इंटू वन वन हो जाएगा, वन प्लस टू कितना हो जाएगा, थ्री, फैक्टोरियल थ्री आ रहा है। देखो ध्यान से, दो बटे तीन फैक्टोरियल, यदि एन की वैल्यू दो पुट करेंगे तो दो इंटू दो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा ऊपर, और यहाँ कितना हो गया, दो इंटू दो चार, चार प्लस एक कितना हो जाएगा, पांच फैक्टोरियल। देख लो दूसरी टर्म आ गई।
इसका मतलब क्या हो गया, ये जो टर्म है वो इस फॉर्म में है और इस फॉर्म, इस फॉर्म, इस टर्म का जो इस ये जो आपको टर्म दे रखी है इसका सम निकालेंगे तो क्या करेंगे, यहां से इसका समेशन कर देंगे, ठीक है ना, इसका समेशन कर देंगे। इसका मतलब summation of n equal to one से लेकर एन इक्वल टू इन्फानाइट तक की टर्म्स का जो सम है वो कितना हो जाएगा, two n two n upon two n plus one factorial, ये इसका क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा, ठीक है ना। अब इस टर्म को अपने को क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखना। इसको देखिए मैं क्या कर रहा हूं, इस टर्म में एक तो प्लस कर रहा हूं, एक माइनस कर रहे हैं। टर्म पे किसी भी तरह का कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। एक बार अपन ने प्लस कर दिया, एक बार अपन ने क्या कर दिया, इसमें माइनस कर दिया, तो ऑल ओवर फ्रैक्शन पे कोई चेंज नहीं किया अपन ने, ठीक है ना। इसको एक साथ लिखा और ये जो माइनस वन है उसको एक साथ लिख दिया, अलग लिख दिया उसको, ठीक है ना। अब क्या कर रहे हैं, two n plus one factorial को पहले टू एन प्लस वन से डिवाइड कर रहे हैं, तो यहां से दो टर्म, दो टर्म बन जाएंगे अपने पास, एन इक्वल टू वन से लेकर इन्फाइनाइट तक, ये तो हो जाएगा two n plus one upon two n plus one factorial, एक टर्म तो ये हो गया अपने पास, माइनस दूसरी टर्म हो जाएगी <coughs> समेशन एन इक्वल टू वन से लेकर इन्फाइनाइट है, माइनस ये माइनस वहां आ गया one upon two n plus one factorial, ठीक है। ये अपने पास टर्म आ गई। अब ध्यान से देखना, इसको क्या लिख सकते हैं अपन, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं समेशन एन इक्वल टू, या फिर अलग अलग समेशन लगाना छोड़ दो एक बार, ठीक है ना, टू एन प्लस ये हो जाएगा, इसको एक बार ऐसे ही रखना, ठीक है ना। अब ध्यान से देखना, इसको क्या लिख सकते हैं, टू एन प्लस वन, यहां से two n plus one common लेंगे, two n plus one common लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर अंदर क्या बचेगा, ये देखिए ध्यान से, यदि फॉर एग्जांपल अपने पास क्या दे रखो, दस फैक्टोरियल दे रखो, और दस फैक्टोरियल में से दस यदि कॉमन ले रहे हैं तो अंदर क्या बचेगा, दस, दस कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा, फैक्टोरियल के अंदर फैक्टोरियल नाइन बच जाएगा। इसका मतलब लास्ट की टर्म यदि अपने कॉमन ले ली तो, तो उससे जस्ट पहले की जो टर्म है उसका फैक्टोरियल बन जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ टोटल टर्म्स कितनी है, यहाँ टोटल टर्म्स है टू एन प्लस वन, तो यहाँ से two n plus one common ले लिया तो यहाँ बचेगा कितना, फैक्टोरियल टू एन बचेगा। ये कितना बचेगा यहाँ पे, फैक्टोरियल टू एन बच जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ क्या चल रहा है अपने पास, one upon factorial two n plus one, ठीक है ना, ये चल जाएगा। अब ध्यान से देखिए, <coughs> टू एन प्लस वन से two n plus one cancel हो जाएगा, यहां से कितनी आ जाए, n equal to one to infinite हो जाए, n equal to one to infinite, यहां से कितना हो जाएगा वन अपॉन, ध्यान से देखना अच्छा क्वेश्चन है ये, two n factorial minus one upon two n plus one factorial, ठीक है। ये इस फॉर्म में अभी टर्म बनेगी अपने पास, ठीक है ना। अब ध्यान से देखना ये टर्म क्या है। अब इस फ्रैक्शन में क्या करो आप, <coughs> इस फ्रैक्शन को ऊपर लिख रहा हूं मैं, इस फ्रैक्शन को N equal to one to infinite one upon factorial two n minus one upon two n plus one factorial. ये अपने पास टर्म आ गई। अब इसको सिंप्लीफाई करना है अपने को, ठीक है ना। अब इसके, इसमें क्या करो, n equal to one value put करके देखो और एक अपने पास सीरीज फाइंड होगी, उस सीरीज को अपन आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या कुछ बन रहा है। ध्यान से देखना, n equal to यदि वन पुट करेंगे तो यहां सीरीज बनेगी one upon two factorial plus minus, sorry ये कितना बन जाएगा वन अपॉन, इसमें पुट करेंगे n equal to one तो वन अपॉन थ्री, दो प्लस एक तीन हो जाएगा, तीन फैक्टोरियल हो जाएगा, ठीक है ना। प्लस यदि n equal to दो पुट करेंगे तो यहां दो पुट करेंगे तो कितना बन जाएगा, दो इंटू दो चार हो जाएगा, वन अपॉन चार फैक्टोरियल माइनस यहां कितना हो गया, दो इंटू दो चार एक पांच हो जाएगा, वन माइनस वन अपॉन पांच फैक्टोरियल। ऐसे आगे चलेगी, एक बार प्लस टर्म आएगी, एक बार माइनस टर्म आएगी। अब ध्यान से सुनना, ये अपने पास उसी ही सीरीज का एक अपन ने एक नई सीरीज फाइंड कर ली, उसी सीरीज से अपन ने क्या कर ली, एक नई सीरीज फाइंड कर ली। अब मैं एक आपको फॉर्मूला बता रहा हूं, वो ध्यान रखना। एक टर्म होती है ई की पावर एक्स, क्योंकि हमें वैल्यू जो दे रखी है वो ई की पावर, ई की पावर, ई की वैल्यू में दे रखी है, तो, तो यहां ई की पावर एक्स का एक फॉर्मूला होता है one plus one upon one factorial x plus, ये माइंड में रखना है, वन अपॉन दो factorial x square, one plus तीन factorial into x cube plus one upon one upon चार फैक्टोरियल इंटू एक्स की पावर चार, और ऐसी आगे तक चलेगा ये, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए, इस e की पावर x से हमें इस तरह की टर्म लेके आनी है, वो कैसे लेके आ सकते हैं। अब ध्यान ध्यान से देखना, n की वैल्यू जहां ओड है, यानी इसकी इसका मतलब क्या हो गया, यदि यहां फैक्टोरियल तीन बन रहा है तो फैक्टोरियल तीन वाली जो टर्म है वो देखिए यहां पे क्या आ रही है, माइनस में आ रही है। फैक्टोरियल फिर पांच वाली जो टर्म है वो क्या आ रही है, माइनस में आ रही है। तो इसका मतलब जो ऑड नंबर के, ऑड पहले इसके जो भी नंबर्स है या डिनोमिनेटर में जो ऑड नंबर आ रहा है उसके जो, उसका जो साइन है वो क्या रहना चाहिए, नेगेटिव रहना चाहिए। तो यहाँ ई की वैल्यू क्या रखें कि जो ऑड नंबर वाला है वो हमेशा नेगेटिव रहे, ठीक है ना। तो क्या आएगा, ध्यान से देखना, <laughs> यहां से यदि पुट करेंगे, देखिए x की पावर माइनस वन यदि पुट करेंगे तो x की पावर माइनस वन पे देखो यहां पहले क्या आ जाएगा, माइनस। तो e equal to minus one put करके देखिए, e equal to minus one put करेंगे तो यहां क्या बन जाएगा, वन प्लस यहां कितना हो जाएगा, माइनस के वन प्लस ये कितना हो जाएगा, वन अपॉन टू फैक्टोरियल हो जाएगा, प्लस यहां कितना हो जाएगा, माइनस का वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल हो जाएगा, माइनस का वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल हो जाएगा। या n equal to minus के वन पुट कर दिया, x equal to minus का वन पुट कर दिया, और माइनस वन का क्यूब कितना होता है, माइनस वन ही होगा, प्लस यहां कितना कर दिया, वन अपॉन चार फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये इवन पावर की जो स्क्वायर है वो हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव आती है, तो ये चार फैक्टोरियल होगा। ऐसे आगे चलेगा तो ऑड वाला वो कितना हो जाएगा, माइनस के वन अपॉन पांच फैक्टोरियल होगा, और आगे ऐसे ऐसे चलेगा, ठीक है ना। तो ये प्लस से माइनस कैंसिल हो गया। अब अपने पास देखो यहां से लेकर यहां तक की जो टर्म्स है उसको देखना, ठीक है ना।
One upon two factorial minus के one upon three factorial plus one upon four factorial minus one upon five factorial. ये ऊपर वाले टर्म से कंपैरिजन करेंगे तो दोनों टर्म क्या चल रही है, सेम चल रही है। इसका मतलब इस जो ये जो टर्म है इसका सम ही कितना हो जाएगा, ई की पावर माइनस वन हो जाएगा। और ई की पावर माइनस वन को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन ई लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, ई की पावर माइनस वन या वन अपॉन ई हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इसका, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या, क्या दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन। एक समद्विबाहु त्रिभुज के परिमाप बत्तीस सेंटीमीटर है, ये प्रत्येक समान भुजा की लंबाई आधार की लंबाई का पांच पांच बटे छह गुना है, तो त्रिभुज के आधार का सॉरी त्रिभुज के क्षेत्रफल का आधा कितना होगा वो बताना है। देखिए एक ट्रायंगल बना लीजिए पहले तो सम, समद्विबाहु त्रिभुज, इसमें ये दोनों साइड्स बराबर है, इक्वल है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए क्या बोला गया, आपको इसका परिमाप दे रखा और आपको दे रखी आधार की लंबाई है वो सॉरी सब प्रत्येक समान भुजा की लंबाई और आधार की लंबाई का छह, यदि आधार की लंबाई छह एक्स मान के चले तो उनके इक्वल साइड्स है, उनके उनकी जो लंबाई वो कितनी हो जाएगी फाइव एक्स, और इसकी भी कितनी हो जाएगी फिर फाइव एक्स हो जाएगी। ये तीनों साइड्स यहां से अपन ने फाइंड कर ली, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अब इसका परिमाप दे रखा है, अब डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया, पांच एक्स पांच एक्स प्लस छह एक्स कितना हो जाएगा सोलह एक्स, और सोलह एक्स की ही वैल्यू अपने को दे रखी है कितनी, इसका परिमाप दे कितना रखा है बत्तीस दे रखा है, ठीक है थर्टी टू। यहां से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो आ जाएगी, ठीक है। अब इसका मतलब साइड कितनी आ जाएगी, यहां से पांच को दो से मल्टी एक्स की वैल्यू दो पुट करेंगे दस हो जाएगा, ये भी कितना हो जाएगा यहां से दस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा छह इंटू <coughs> ये कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा। अब अपने पास समद्विबाहु त्रिभुज की तीनों साइड्स आ गई अपने पास, ठीक है। यहां से क्या करेंगे अपन परपेंडिकुलर डालेंगे, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है वन अपॉइंट टू एरिया निकालना है, one upon two base into height, ये फॉर्मूला होता है बेस इंटू हाइट। और हमें इसका क्या करना है आधा निकालना है, क्षेत्रफल का आधा, तो इसका मतलब हाफ भी इसका और कर देंगे, एक बार और कर देंगे, ठीक है। हमें बी और एच की वैल्यू निकालनी है। बेस तो अपने पास दे रखा है बारह दे रखा है, बी की वैल्यू तो बारह दे रखी है यहां से, ठीक है ना, बी की वैल्यू तो बारह दे रखी है, लेकिन एच की वैल्यू निकालनी है। हमें पता है कि किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज इक्वल आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होगा, आइसोसेलेस ट्रायंगल में यदि एक वर्टिक्स इक्वल साइड्स के सामने की साइड जो अनइक्वल साइड है उस पर यदि अपन क्या करें परपेंडिकुलर डालें तो वो हमेशा क्या होगा नाइंटी डिग्री का होगा, और ये क्या करेगा बाइसेक्ट भी करेगा, बाइसेक्ट करेगा इसका मतलब ये कितना हो जाएगा छह हो गया, ठीक है ना, ये छह हो गया, ये दस हो गया, ये ऑटोमेटिकली कितना हो गया पाइथागोरस थ्योरम से आठ हो जाएगा। इसका मतलब हाइट कितनी आ गई आठ आ गई। अब इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, ठीक है ना, क्या लिखेंगे एक बटे चार इंटू बेस कितना है one upon two into one upon two one upon four हो जाएगा, बेस कितना है बारह है और हाइट कितनी है आठ है, ठीक है। तो चार को दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे <coughs> चार से, ठीक है, <coughs> त्रिभुज के, ठीक है, तो इसका कितना हो जाएगा बारह इंटू दो कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। <coughs> क्या देर के अजय ने दो प्रकार के निवेश में कुल दस हजार रुपए का निवेश किया। यदि वह निवेश का पहला भाग छह परसेंट की दर से साधारण ब्याज पर, निवेश का दूसरा भाग दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज पर देता है और एक वर्ष के अंत में कुल मिलाकर सात परसेंट साधारण ब्याज प्राप्त होता है, तो प्रत्येक निवेश में उसने कितनी धनराशि। एलिगेशन का क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, इजी क्वेश्चन है। <coughs> देखिए मान लिया कि अमिताभ वो दो पार्ट में डिवाइड करता है अपने अमाउंट को, दस हजार रुपए को दो पार्ट में डिवाइड करता है। पहला पार्ट ये, दूसरा पार्ट ये। पहले पार्ट वो क्या करता है, छह परसेंट की रेट पे क्या कर रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है ना। और दूसरा क्या कर रहा है, दूसरा भाग वो दस परसेंट की रेट से इन्वेस्ट कर रहा है और ऑल ओवर मिला के उसको इंटरेस्ट मिल कितना रहा है, सात परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है। ये एलिगेशन मेथड होता है, ठीक है ना। तो यहां से क्या करते हैं अपन, इस वाली टर्म्स में से इस वाली टर्म को माइनस करते हैं, ठीक है ना। तो दस माइनस सात कितना हो जाएगा, तीन। ये जो फाइनल जो रेशियो आएगा वो हमेशा किसका आता है, वो हमेशा आता है किसका, प्रिंसिपल का, ठीक है ना। ये प्रिंसिपल का रेशियो आएगा हमेशा, ठीक है ना। <coughs> प्रिंसिपल या फिर मान सकते हो हम जो भी आपके पास अमाउंट जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसका रेशियो आता है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए, और छह माइनस एक कितना हो जाएगा, छह माइनस सात माइनस एक कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। ये रेशियो आ गया इन्वेस्टमेंट का। टोटल इन्वेस्टमेंट कितना किया जा रहा है, चार यूनिट, तीन प्लस एक कितना हो जाएगा, चार। चार यूनिट की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, टोटल इन्वेस्टमेंट है कितना, दस हजार रुपए का है। यहां से टोटल इन्वेस्टमेंट हो कितना जाएगा, <clears throat> दस हजार हो जाएगा। तो ये कितना हो रहा है, दस हजार। ये कितना हो रहा है, पच्चीस सौ गुना हो रहा है, ठीक है ना, पच्चीस सौ गुना हो रहा है, ठीक है, पच्चीस, ठीक है, पच्चीस सौ। तो ये भी पच्चीस सौ हो जाएगा, एक से एक को पच्चीस सौ से मल्टीप्लाई कर देना, इसको भी एक यूनिट को भी, और तीन यूनिट को भी पच्चीस सौ से मल्टीप्लाई कर देना, ये तो हो जाएगा पिचहत्तर सौ, और ये कितना हो जाएगा पच्चीस सौ, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट क्या करेंगे, वो इस रेशियो में इन्वेस्टमेंट करेंगे। इसका मतलब पिचहत्तर सौ रुपए में छह परसेंट की रेट पे पिचहत्तर सौ रुपए इन्वेस्ट करेगा और दस परसेंट की रेट पे पच्चीस सौ रुपए इन्वेस्ट करेगा। तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन, पच्चीस सौ और पिचहत्तर सौ, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, क्या है, एक निश्चित धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर <clears throat> चार वर्षों के बाद चौहत्तर सौ चौसठ रुपए और आठ वर्षों के बाद क्या हो रहा है, उनतीस हजार आठ सौ छप्पन रुपए हो जाती है। <coughs> तो धनराशि का मान क्या कीजिए, क्या होगा, मीन्स जो एक्चुअल जो धनराशि है वो कितनी होगी वो आप बताना है, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा। <clears throat> देखिए टाइम कितना है, चार साल है। टाइम कितना इंटरवल, टाइम इंटरवल कितना है, चार साल है। चार साल में अमाउंट कितना बढ़ रहा है वो ध्यान से देखना। चौहत्तर हजार चौहत्तर सौ चौसठ रुपए चार साल के बाद कितना हो रहा है अमाउंट, उनतीस सौ उनतीस हजार आठ सौ छप्पन रुपए हो रहे हैं, ठीक है ना। ये कितना गुना हो रहा है, इससे चार गुना हो रहा है। ध्यान से देखना, चार गुना हो रहा है। चार को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा उनतीस हजार आठ सौ छप्पन। इसका मतलब क्या हो गया, यदि आपने एक, एक साल के शुरू में एक रुपया इन्वेस्ट किया है तो चार साल के बाद रुपए हो कितना रहे हैं, चार रुपए हो रहे हैं। इसका मतलब एक साल में यदि आपने एक रुपया इन्वेस्ट किया शुरू में तो चार साल के बाद अमाउंट हो कितना जाएगा, चार रुपए हो जाएगा। और यही अपन क्या कर रहे हैं, शुरू में कर रहे हैं। इसका मतलब यदि शुरू में आपने क्या किया है, धनराशि कुछ भी इन्वेस्ट किया है, उसके चार साल के बाद राशि हो कितनी रही है, चौहत्तर सौ चौसठ रुपए हो रही है। चार साल के बाद राशि हो कितनी रही है, चौसठ सौ। ये तो था, देखिए ये तो था शुरू का, जैसे आज ये टू, ये आ गया आज का इन्वेस्टमेंट।
आज से चार साल के बाद दे रखा है और आज से आठ साल के बाद दे रखा है। इन दोनों का रेशियो आपको दे रखा है, इन दोनों का रेशियो दी एक रेशियो चार है, ठीक है, एक रेशियो चार आ रहा है, तो बाद में भी इनका रेशियो भी कितना होगा, क्योंकि सेम टाइम तक इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक रेशियो चार ही रहेगा। आज से चार साल के बाद रेशियो कितना हो जाएगा प्रिंसिपल से अमाउंट का, एक रेशियो चार ही रहता है हमेशा, ठीक है ना। तो यहां से देखिए इसका मतलब क्या हो गया, चार साल के बाद अमाउंट हो कितना रहा है यहां से चौहत्तर हजार चौसठ रुपए, चौहत्तर सौ चौसठ रुपए हो रहा है। कितने गुना हो रहा है यहां से, चौहत्तर सौ चौसठ रुपए हो रहा है, कितने गुना हो रहा है, <coughs> अठारह चौके बहत्तर, ठीक है, दो बच जाएगा, छब्बीस, छह चौके चौबीस, दो, छह चौके चौबीस, अठारह सौ छियासठ टाइम्स हो रहा है, तो ये भी कितना हो जाएगा, अठारह सौ छियासठ गुना हो जाएगा, ठीक है ना। तो एक अठारह सौ छियासठ कितना हो जाएगा, अठारह सौ छियासठ। इसका मतलब शुरू में कितने रुपए का उसने इन्वेस्ट किया था या फिर शुरू में उसकी धनराशि कितनी थी, अठारह सौ छियासठ रुपए से थी। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारह लड़के अथवा बारह लड़कियां किसी कार्य को चौदह दिनों में पूरा कर सकते हैं, आठ लड़के व सोलह लड़कियां उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, बारह लड़के, बारह बॉयज चौदह दिनों तक काम करते हैं, वो सेम काम अठारह गर्ल्स ही चौदह दिनों में पूरा करती है, ठीक है ना। यानी बारह बॉयज है वो सेम काम को चौदह दिनों में पूरा करते हैं और अठारह गर्ल्स है वो कितनी कर रही है, चौदह दिनों में उसी काम को पूरा कर रही है। तो चौदह से चौदह कैंसिल हो जाएगा, यहां से यदि छह से दो बार चला जाएगा, छह से तीन, यहां से बॉयज से गर्ल का रेशियो यदि बॉयज से गर्ल्स का एफिशिएंसी का रेशियो निकालेंगे कितना हो जाएगा, तीन रेशियो दो हो जाएगा। ये अपने पास आ गया बॉयज से गर्ल्स की एफिशिएंसी का रेशियो आ गया अपने पास, ठीक है ना। अब इनमें से किसी एक में बॉयज या गर्ल्स का रेशियो पुट कर दीजिए, अपने पास टोटल वर्क आ जाएगा। तो बारह बी की वैल्यू तीन पुट करेंगे, बारह इंटू तीन छत्तीस, छत्तीस इंटू चौदह हो जाएगा। ये टोटल वर्क आ गया अपने पास, ये टोटल वर्क आ गया, ठीक है ना। इस टोटल वर्क को कौन करेगा आप देखना, कितनी लड़कियां कर रही है, आठ लड़के, आठ लड़के हैं, एक लड़के की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है, तो टोटल हो कितना जाएगा एफिशिएंसी मिला के और कितनी हो जाएगी, चौबीस हो जाएगी। फिर सोलह लड़की है, सोलह लड़की है और हर एक लड़की की एफिशिएंसी दो है, सोलह लड़की है तो सोलह इंटू दो कितना हो जाएगा, बत्तीस, टोटल मिला के बत्तीस हो जाएगी। इसका मतलब आठ लड़के और सोलह लड़कियों की जो एफिशिएंसी है वो टोटल कितनी हो जाएगी, यहां से फिफ्टी सिक्स हो जाएगी, फिफ्टी सिक्स। और इस इस काम को करने में कितने दिन लगेंगे, फिफ्टी सिक्स से डिवाइड कर दिया आपने, ठीक है। तो चौदह को चार बार कैंसिल हो जाएगा, ये नौ बार कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब उसको कितने दिन लगेंगे, नाइन डेज लग जाएंगे, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक त्रिभुज एबीसी में एबी इक्वल टू बीसी और एसी की लंबाई एबी की लंबाई के अंडर रूट दो गुना है, तो एबीसी का परिमाप कितना होगा, ठीक है। <coughs> अब ध्यान से देखिए, आपको दे रखा है <coughs> ये एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, ठीक है ना। अभी अपन एक नॉर्मल ट्रायंगल ड्रॉ कर रहे हैं, हमें नहीं पता, एक बार छोड़ो चलो, ठीक है ना। क्या आप दे रखा है एबीसी, ए बी और सी आपको दे रखा है A B equal to B C, A B equal to B C ये आपको दे रखी है। और ए बी की लंबाई यानी ए सी की लंबाई ए बी की लंबाई के अंडर रूट दो गुना। यदि ए बी को एक मान के चले तो बी सी ऑटोमेटिक एक हो जाएगी और ए सी की लंबाई इसका अंडर रूट दो गुना है तो ये अंडर रूट दो हो जाएगा। अब हमें पता है कि सोचने की जरूरत नहीं है, अब हमें पता है कि एक एक अंडर रूट दो यदि किसी ट्रायंगल की साइड हो तो उस कंडीशन में वो क्या होता है, एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है, ठीक है ना। एक एक अंडर रूट दो, इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करोगे तो आपको सेटिस्फाई कर, करेगी ये, ठीक है ना। <coughs> ठीक है ना। तो इसका मतलब एक एक और ये कितनी हो जाती है, अंडर रूट दो हो जाती है, बस अपना काम हो गया, ठीक है। अब क्या दे रखा है, इसका परिमाप दे रखा है, परिमाप कितना है, एक प्लस एक प्लस अंडर रूट दो, एक प्लस एक प्लस अंडर रूट दो का मतलब कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो प्लस अंडर रूट दो, इसका परिमाप दो प्लस अंडर रूट दो है। और यहां दे कितना रहेगा इसका परिमाप, चौदह प्लस सात अंडर रूट दो दे रखा है, दो प्लस अंडर रूट दो की वैल्यू कितनी दे रखी है, सात प्लस चौदह प्लस सात अंडर रूट दो दे रखी है। यहां से सात यदि कॉमन लेंगे तो दो प्लस अंडर रूट दो, उसी की वैल्यू सात यदि कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में कितना बच जाएगा, दो प्लस अंडर रूट दो बच जाएगा, ठीक है ना। यहां से दो प्लस अंडर रूट दो से दो प्लस अंडर रूट दो कैंसिल होगी, इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू अपने पास कितनी आ गई, सात आ गई। एक यूनिट की वैल्यू सात आ गई, इसका मतलब साइड ये भी सात है और ये भी कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, इसका एरिया निकालना है, क्षेत्रफल कितना होगा, और क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two base into height. Base कितना है एक बटा दो, बेस कितना है सात और हाइट भी कितनी है सात है, इसका मतलब कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है ना। Forty nine upon two semi square कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। एक थैले में केवल 50 पैसे, 25 पैसे और 10 पैसे के सिक्के हैं। 50 पैसे और 25 पैसे और 10 पैसे के सिक्कों की संख्या का अनुपात आपको दे रखा है पांच अनुपात आठ अनुपात तीन, और सिक्के थैले में कुल सिक्कों का मान, मान का मतलब क्या होता है, यहाँ पे टोटल अमाउंट दे रखा आपको एक सौ चौवालीस रुपए दे रखे हैं, तो थैले में 25 पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी वो हमें बतानी है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिएगा, 25 पहले इसको एक सेमी यूनिट में लेके आइए, यहाँ पे 50 पैसे है, यहाँ रुपए दे रखा है, तो इन सबको पैसों में कन्वर्ट कर लीजिए। यदि एक, ठीक है, यहाँ रुपए दे रखे हैं, यहाँ पैसे दे रखे हैं, इनको पैसों में कन्वर्ट कर लीजिए, सॉरी रुपए में कन्वर्ट कर लीजिए। 50 पैसों का मतलब कितना हो जाता है, एक बटा दो रुपए हो जाता है, एक बटे दो रुपए हो गया, ठीक है ना। 25 पैसे का मतलब कितना हो जाएगा, एक बटे चार रुपए हो जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। और 10 पैसे का मतलब कितना हो जाएगा, एक बटे दस रुपए हो जाएगा, ठीक है ना। इनका जो number of, number of coins का जो रेशियो है वो किस, किस रेशियो में है, पांच रेशियो आठ रेशियो तीन हो जाएगा, ठीक है ना। अब मान के चलो कि इनका अमाउंट है वो पांच x coin, number of coins है वो पांच एक्स, आठ एक्स और तीन एक्स है। एक्स नहीं मानते वैसे तो, लेकिन मान लीजिए एक बार पांच एक्स, आठ एक्स और तीन एक्स है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिएगा, यदि पांच एक्स एक बटा दो यानी आधे रुपए के, यानी इसका मतलब पचास पैसे के यदि पांच एक्स कॉइन है, टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, पांच x into one by two, ये टोटल इसका वैल्यू हो जाएगी। इसका मतलब पांच एक्स कॉइन है एक बटा दो रुपए के, तो टोटल इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, पांच एक्स इंटू एक बटा दो प्लस यदि आठ एक्स कॉइन है कितने के, एक बटे चार रुपए के, उस कंडीशन में टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, आठ एक्स इंटू एक बटे चार हो जाएगा। प्लस यहां से यदि एक बटे दस कॉइन्स है, सॉरी एक बटे दस रुपए के कितने कॉइन्स है, तीन एक्स कॉइन है, तो यहाँ रुपए कितने हो जाएंगे टोटल, इतने रुपए हो जाएंगे। और यहाँ से टोटल अमाउंट अपने को दे कितना रखा है इन तीनों का मिला के वन फोर्टी फोर दे रखा है, ठीक है ना। यहाँ से वैल्यू कितनी दे रखी है, वन फोर्टी फोर दे रखी है। अब ध्यान से देखिएगा, अब इनको कैलकुलेट करना है, कुछ नहीं करना, ये दो बार चला जाएगा, ये हो जाएगा पांच एक्स बटे दो प्लस ये हो जाएगा दो एक्स और यहाँ हो जाएगा तीन एक्स बटे दस हो जाएगा, इक्वल टू कितना दे रखा है वन फोर्टी फोर आ जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। अब इनका एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम कितना हो जाएगा, दस एक्स हो जाएगा, पच्चीस एक्स हो जाएगा वहां पे, यहाँ कितना हो जाएगा बीस एक्स हो जाएगा और प्लस कितना हो जाएगा तीन एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। और इसी की वैल्यू कितनी दे रखी है वन फोर्टी फोर दे रखी है, ठीक है ना। पच्चीस और बीस पैंतालीस और तीन कितना हो जाएगा फोर्टी एट हो जाएगा। Forty eight x upon, sorry ten x नहीं है, टेन ही है only, ten, forty x upon ten equal to कितना हो जाएगा, forty eight x upon ten equal to कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर हो जाएगा। कितने टाइम्स हो रहा है, तीन गुना हो रहा है, सही तीन गुना हो रहा है, तीन से मल्टीप्लाई करती तो एक्स की वैल्यू यहां से कितनी हो जाएगी, थर्टी हो जाएगी। अब जिसकी भी वैल्यू पूछी जाए वो एक्स की वैल्यू वहां पुट कर दीजिए। हमें क्या पूछा गया, पच्चीस पैसे को सिक्कों की संख्या, और पच्चीस पैसों का मतलब कितना हो जाता है एक बटे चार रुपए, और एक बटे चार का मतलब कितना हो जाएगा आठ एक्स। तो एक्स की आठ एक्स की आठ एक्स में एक्स की जगह आठ पुट कर दीजिए, सॉरी एक्स की जगह तीस पुट कर दीजिए, तो यहाँ से आठ एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी आठ इंटू एक्स, इधर आठ से मल्टीप्लाई किया तो इधर भी आठ से मल्टीप्लाई कर दिया, आठ तीस इंटू आठ कितना हो जाएगा दो सौ चालीस क्या हो जाएंगे कॉइन्स हो जाएंगे, ठीक है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि m और n x square plus p x plus q equal to zero समीकरण के मूल हो तो m square plus n square किसके बराबर होगा वो हमें बताना है, ठीक है ना। हमें पता है कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमेशा किस फॉर्म में होती है, ध्यान रखना, एक्स स्क्वायर यदि उसके मूल अपन m और n मान के चले, m और n मान के चले, ठीक है ना, x square minus m plus n x minus m n is equal to zero, ठीक है। इस फॉर्म में होते कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी वो हमेशा इस फॉर्म में होगी, ठीक है ना, इसको माइंड में रखना है। और वैसे नहीं देखना चाहो तो हमें पता है कोई भी एक आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी हो तो उनके मूलों का जो योग है वो कितना होता है m प्लस एन, मूलों का जो योग है वो कितना होता है माइनस के बी अपॉन ए होता है, और माइनस के बी अपॉन ए का मतलब कितना हो जाएगा माइनस के पी अपॉन ए कितना है यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना एक, तो इसका मतलब m प्लस एन की जो वैल्यू अपने पास कितनी आ गई डायरेक्ट माइनस के पी आ गई, और यहाँ से m इंटू एन मूल का जो प्रोडक्ट है वो किसके बराबर होता है सी अपॉन ए के बराबर होता है। सी क्या दे रखा है यहाँ पे क्यू दे रखा है, सी क्या होता है कांस्टेंट टर्म होती है, क्यू अपॉन ए कितना है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है एक है, इसका मतलब इसकी वैल्यू कितनी आ गई क्यू। अपने पास m प्लस एन की वैल्यू आ गई और एम एन की वैल्यू आ गई, हमें फाइंड क्या करनी है m square plus N square की वैल्यू आपको क्या करनी है, फाइंड करनी है, ठीक है ना। क्या होगी वो बताना है अपने को, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए, हमें पता है कि m प्लस एन का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है, m प्लस एन के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है m square plus n square plus two m n, ये फॉर्मूला होगा, ठीक है ना। तो यहां से m प्लस एन की वैल्यू कितनी है, माइनस का p, माइनस का p का स्क्वायर कितना हो जाएगा, p स्क्वायर हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगी वैल्यू। यहां से m square plus n square रहेगा और plus two into P Q की वैल्यू, एम एन की वैल्यू कितनी है, क्यू है, तो यहां से क्यू वैल्यू पुट कर दी, ठीक है ना। यहां से डायरेक्ट अपने पास m square plus n square की वैल्यू कितनी आ जाएगी, m square plus n square equal to कितना हो जाएगा, p square minus two q हो जाएगा, ठीक है ना। ये अपने पास डायरेक्ट इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो p square minus two q, two q कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, p square minus two q कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। तो ये थे मैथ्स के दस क्वेश्चंस, ठीक है ना। आजकल के कंपैरिजन में मैथ्स के कम क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो आपने रीजनिंग का सॉल्यूशन देख लिया, मैथ्स का भी देख लिया, अभी आप इंग्लिश और जीएस का देखोगे, ठीक है। तो कंटिन्यू बने रहिए, सेशन को लाइक कर दीजिए और अपने जो भी फ्रेंड्स हैं अच्छा लगे तो फ्रेंड्स उन सबको भी क्या कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है। Thank you so much.
वही तो है, मैं देख लिया तो बड़ जाके थे दे दियो नहीं एक मिनट यार, यहाँ ना करो प्लीज। हो गयो बस ठीक है, अब मैं चेक कर लिया बड़ क्वेश्चन को तो बेरो ही है हमने कर दियो तो आओ थे मैं कर। तो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकल उत्प्रेरक की उपस्थिति में तेल का हाइड्रोजन के साथ उपचार करने पर वसा बनती है, कौन सी अभिक्रिया होगी? योगात्मक।
नेक्स्ट क्वेश्चन आएंगे में से कौन सा कथन सत्य है? धातु के ऑक्साइड प्रकृति में अम्लीय होते हैं, नहीं होते, अधातु के ऑक्साइड प्रकृति में क्षारीय होते हैं, नहीं होते। तो न तो एक सही होगा न बी सही होगा। आगे तांबे के बर्तनों को आर्द्र वायु में खुला रखने पर क्या बनती है? अभी कार कॉपर कार्बोनेट बनता है। निम्नलिखित में विलोम शब्दों का असंगत कौन सा है? तिमिर अंधकार सही नहीं है। जो प्रतिदिन नहाता हो, इस वाक्यांश के लिए काफी इजी क्वेश्चन है। नित्य सनाई, नित्य स्नान करना सरकारी पत्र के अंतर्गत नहीं आता है तो निमंत्रण का कोई मतलब नहीं होता, यह सरकारी पत्र के अंतर्गत नहीं आता। फिर है कि सबसे उपयुक्त विकल्प चुनना है। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत बेरोजगार शिक्षित बालिकाओं को कितना दिया जाता है धन? तो पैंतालीस सौ रुपए। कितना भी? पैंतालीस सौ। राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना जल विद्युत शक्ति प्रदान करती है? माही बजाज सागर बांध परियोजना। इसके बाद में डिजी लॉकर है मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो डिजी लॉकर है ये इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान परमाणु ऊर्जा स्टेशन का है? काफी इजी क्वेश्चन है। कहाँ पे भाई ये? चित्तौड़गढ़ में है परमाणु ऊर्जा स्टेशन, रावतभाटा में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा दृश्य हाशिए और रूलर्स को दर्शाता है? तो पेज लेआउट दिखाता है, कंप्यूटर का क्वेश्चन है ये। एमएस वर्ड में व्याकरण और वर्तनी की जांच के लिए कौन सी की का यूज करते हैं? तो एफ सेवन की का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस, आउटपुट किस में आता है भैया? स्पीकर में आता है। इनमें है कौन सा डिजिटल इंडिया कार्यक्रम का प्रमुख दृष्टि क्षेत्र नहीं है, यानी कौन सा ऐसा है जो डिजिटल का जो प्रमुख दृष्टि क्षेत्र नहीं है, कौन सा नहीं है? तो इसमें नागरिकों के व्यवहार परिवर्तन को बढ़ावा देना, क्या मतलब है इसका? ये थोड़ी है, व्यवहार परिवर्तन थोड़ी करेंगे। ग्राम सभा की बैठक कल भी आई थी, क्वेश्चन कितनी बार होनी चाहिए? आ जाए कितना होना चाहिए उपस्थित? दसवां भाग होना चाहिए। कौशल भारत अभियान के अंतर्गत कौन सी पहल नहीं है? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का इससे कोई मतलब नहीं है। राजस्थान में कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो आपको पता है चावल है वो खरीफ की होती है, न कि रबी की होती है। सकल उत्पाद के संदर्भ में पीपीपी का क्या अर्थ है भाई? तो इसका अर्थ रहेगा परचेजिंग पावर प्रायोरिटी, क्रय शक्ति क्षमता। फिर है केवलादेव, कितना इजी क्वेश्चन आ रहे हैं देखो, केवलादेव भरतपुर में भाई, भरतपुर में, पाकिस्तान में थोड़ी है। भारत की सबसे तेज गति की ट्रेन कौन सी है? और सबसे तेज गति की कौन सी मानी जाती है अभी इसमें? वंदे भारत मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है? वंदे भारत। इसके बाद में क्वेश्चन है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है, यानी जो सर्वोच्च न्यायालय है उसने राजस्थान सरकार को कौन से बाघ परियोजना के लिए, कौन सी जो बाघ परियोजना है उसके लिए राजस्थान सरकार ने एक किलोमीटर के दायरे में चल रही है, ये आपको बताइए अभी हाल ही में हुआ था सरिस्का जो अलवर में है, आप पे सरिस्का अलवर में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसमें कि निम्नलिखित में शरीर का पर्यायवाची कौन सा होता है? वपु होता है शरीर का। अगला क्वेश्चन है कि अनेकार्थक शब्द पानी का कौन सा अर्थ नहीं है? तो सेना भी पानी का अर्थ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें अंश और अंश का क्या मतलब है? अंश का तो कंगा होता है और अंश का हिस्सा होता है। फिर है अन्य पुरुषवाचक, ये कल भी आया था भैया, अन्य पुरुषवाचक कौन कौन सा रहेगा भैया? वे रहेगा, वे इसमें सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन कौन सा है? राजस्थान संघ का दूसरा चरण, पहला तो भैया 18 मार्च, ठीक है, 25 मार्च 1948 को आया था राजस्थान संघ। 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? 17 है, किसका? जैसलमेर का। जलोढ़ मृदा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? हल्का भूरा लाल है, रंग नहीं होता भाई इसका, और गठन बलुई दुमट भी नहीं होता। कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है? लिनक्स। कौन सा है? लिनक्स। एक प्रिंटर ध्वनि रहित उच्च गति और उच्च गुणवत्ता वाला कौन सा होता है? लेजर प्रिंटर होता है भाई। कौन सा? Laser printer. स्प्रेडशीट में सेल कंटेंट को एडिटिंग करने के लिए कौन सा फंक्शन यूज करते हैं? F2 का यूज करते हैं। कौन सी की होती है? F2। फिर है कि कौन सा स्प्रेडशीट में डाटा को आरोही से अवरोही क्रम में लगाते हैं? सॉर्टिंग में लगाते हैं। फिर इसके बाद में है ई ई पी आर ओ एम, इसका अर्थ कौन सा है? Electrically erasable programmable read only memory, ये रहेगा सही इसका। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन से दिन को भारत में इंटरनेशनल स्पेस डे मनाते हैं? तो किसको मनाते हैं? अभी 23 अगस्त को मनाते हैं। शुद्ध शब्द बताने हैं। एकत्रित तो है भैया, पक्षीराज भी है, ए सी और ई, ये सही रहे, सी रहेगा सही। निम्नलिखित में से शुद्ध लिखित वाक्य कौन सा है? शुद्ध लिखित वाक्य ये तो नहीं है भी, ये भी, ये रहेगा सह प्रमाण उत्तर दीजिए, ये रहेगा। टेक निभाना का अर्थ क्या होता है? भी वचन पूरा करना, बच्चे ने सही लगा रखे हैं। हिमालयी नदियों के बारे में कौन सा कथन सबसे उपयुक्त है? जलग्रहण क्षेत्र इनका क्या है भाई? सबसे बड़ा है। जब मुख्य नदी की प्राथमिक सहायक नदियां एक दूसरे के समानांतर बहती है तो समकोण पर मिलती है तो कौन सा होता है? जालीनुमा होता है। कैसा होता है? जालीनुमा। माइक्रो प्रोसेसर की कौन सी पीढ़ी में वीएलएसआई चिप 32 बिट का यूज करते हैं? चौथी में। धन्ना किसके शिष्य थे भी? धन्ना रामानंद के थे, बाकी सारे ये दोनों भी रामानंद के, दादू दयाल जी तो नहीं थे, पीपा भी रामानंद के थे। कौन सी रचना जम्बोजी द्वारा है? कितना इजी क्वेश्चन है। बिश्नोई धर्म प्रकाश। क्षेत्र को राजपुताना कहने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? राजस्थान कहा जाता है 1800 ईस्वी में किसने कहा था? अभी जॉर्ज थॉमस ने कहा था राजपुताना।
ऊष्माक्षेपीय अभिक्रिया का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड में विघटन। कार्बन का अपरूप कौन सा नहीं है? हाइड्रोकार्बन का कोई मतलब नहीं है। Rising Rajasthan global investment summit 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है भाई? जयपुर में ही होगा तो भैया राजस्थान में तो। भारतीय संविधान का हिंदी संस्करण का सुलेखन किसने किया था? वसंत कृष्ण वैद्य ने किया था। किसने किया था? वसंत कृष्ण वैद्य के द्वारा किया गया। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? यह तो पता ही है, भजनलाल जी शर्मा है भाई वर्तमान मुख्यमंत्री। कौन सा जल निकाय अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है? टेन डिग्री चैनल, दस डिग्री चैनल करता है। इनमें से उपयुक्त विकल्प चुनना है। रियासतें कितनी थी विरासत में? उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने, एक कौन सा था? चीफ कमिश्नरी प्रांत अजमेर मेरवाड़ा, डी रहेगा ऑप्शन। ऊहा पोहे का जो सही संधि विच्छेद है वो कौन सा है? ऊहे प्लस अपोहे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विच्छेद का सही कौन सा है? वी प्लस छेद। निम्नलिखित में से बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? त्रिवेणी नहीं है। कौन सा नहीं है? त्रिवेणी। जलवायु में कौन सा समास है? तो कौन सा है? द्वंद्व समास है। फिर अगला क्वेश्चन है कि किसी स्थान पर तीन पॉइंट तो साठ डिग्री के पृथ्वी के चुंबकीय कितना परिणाम होगा? ये लगभग ये थ्री पॉइंट टू होना चाहिए, ये सही लग सकता है इसमें। फिर इसमें क्या है? इसमें तो विस्तारित दृश्य क्षेत्रफल किसका होता है? उत्तल दर्पण का होता है, वो साइंस वाले सर बता देंगे। पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया में कौन सा सही है? तो पहले तो क्या होता है, फिर निष्क्रियकरण होता है, फिर एनीलिंग होता है, फिर विस्तार होता है। नेक्स्ट है कि मानव समष्टि में रुधिर समूह का एक उदाहरण कौन सा है? तो यह कोडोमिनेंस होगा, सह प्रभाविता। कौन सा? सह प्रभाविता। इनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है? निमोनिया का ई हिस्टोलिटिका नहीं होता, ये गलत है इसमें। उस जीवाणु प्रजाति का चयन कीजिए जो एकल प्रोटीन के लिए, तो ये किसका हो जाएगा? मिथाइलोफाइलस मिथाइलोट्रोपस। उस बीजों का चयन कीजिए जो हंड्रेड परसेंट क्या होते हैं? शुद्ध होते हैं, जिनके बैग को सुनहरा पीले रंग का टैग लगाया जाता है, प्रजनक ब्रीडर बीज होते हैं। इस अभिक्रिया में मैग्नीशियम एमजी से ऑक्सीजन जुड़ रही है तो क्या हो रहा है भैया? ऑक्साइड हो रहा है, ये ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑक्सीकृत रहेगी फिर ये। एक रासायनिक परिवर्तन के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये एक सही नहीं है, उस समय उत्पन्न तो हो सकती है परंतु शोषित नहीं हो सकती, ये गलत है इसमें। ठीक है, उसके बाद में ये साइंस का आगे आगे। फिर सूची एक का सूची दो के साथ मिलान करना है। मीराबाई चानू क्या है? भारोत्तोलन से संबंधित है, और जो दीपा कर्माकर है, जो दीपा कर्माकर है ये रहेंगे किससे भी? ये है जिम्नास्टिक से, बिल्कुल। और हिमा दास किससे भी? हिमा दास है तीरंदाजी से।
एथलेटिक्स से, सॉरी हिमा दास, दीपिका कुमारी है तीरंदाजी से, सही ऑप्शन ए रहेगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल किसे बेची थी भारत ने? फिलीपींस। भारत भी आत्मनिर्भर हो गया है। पैरा ओलंपिक 2024 में आर टू महिला 10 मीटर एयर राइफल एस एच वन स्पर्धा में कौन से भारतीय खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता? मोन्ना अग्रवाल ने जीता था अभी। वैभव फेलोशिप जो कार्यक्रम है ये भारत के कौन से विभाग के द्वारा किया जाता है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा। ठीक है, इसके बाद में अगला है वह साहित्य जो अभिलेखों, सिक्कों तथा मोहरों पर उत्कीर्ण होता है। काफी इजी क्वेश्चन है, एपिग्राफिक पूरा लेखी है। लांगुरिया नृत्य कहाँ का भी? कैला देवी क्या, करौली कैला देवी, यदु वंश की कुल देवी। कौन सा एक विषाणु जनित रोग नहीं है? टाइफाइड नहीं है क्योंकि जीवाणु जनित जनित है ये। ये तो गणित का आ गया। इसरो द्वारा लॉन्च किया गया अंतरिक्ष मिशन नहीं है, कौन सा नहीं है अभी? आदित्य एल फर्स्ट है ना, ये इसरो ने लॉन्च नहीं किया। जीपीएस टेक्निक का मुख्य कार्य क्या है? ये तो काफी इजी है, नेविगेशन बताना, यही तो होती है ना, जीपीएस का यूज करते हैं ना अपने। जब कर्ता स्वयं कोई काम न कर किसी दूसरे व्यक्ति को प्रेरित करता है तो उसे क्या बोलते हैं? प्रेरणात्मक क्रिया, उसने उसे ये करवाया। उष्ण कटिबंधीय कांटेदार वन राजस्थान के कौन से क्षेत्र में मिलेंगे? जैसलमेर में। काफी इजी क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में। कोलायत झील आपको पता है ना, कार्तिक पूर्णिमा को मेला बढ़ता है, कपिल मुनि की तपोस्थली है, ठीक है, कहाँ पे? बीकानेर। बबूल, खैर और खेजड़ी, वापिस पूछ लिया क्वेश्चन, कैसे हैं ये? कांटेदार वन है, उष्ण कटिबंधीय कांटेदार वन है ये। सोलह नामक शीतोष्ण वन इनमें से कौन से स्टेट में है? तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु। लोक सेवा आयोग कहाँ है ये पता ही है सबको, अजमेर में है, दिल्ली में थोड़ी है राजस्थान का। इस संवैधानिक संशोधन द्वारा कल भी मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना। तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन, पंचायती राज, नगरपालिका वगैरह। तो ये कौन सा संविधान संशोधन था? चौहत्तरवां संविधान संशोधन, कल तिहत्तरवां पूछा था। पंचायती राज किस प्रकार की व्यवस्था है? भी स्थानीय स्वशासन की है, वो भी कौन से की? ग्रामीण वाले की। उसके बाद में भारतीय संविधान में कल भी क्वेश्चन आया था, कहाँ के, कहाँ से लिया गया? आयरलैंड के संविधान से, आयरिश आ जाएगा। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब कब्जा किया? तो ये कब किया गया था अभी? 1510 में किया था। कौन सी भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? ये तो है वयस्क मताधिकार सबसे लंबा है, दोहरी नागरिकता नहीं है अभी अमेरिका की है दोहरी, तो भारत की तो एकल नागरिकता है, ये सही रहेगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अग्निपथ योजना, अग्निपथ काफी पॉपुलर रही थी, अभी भी चल रही है, आपको बताया काफी विवाद भी हुआ 14 जून 2022 को। यह प्रत्ययुक्त शब्द कौन सा नहीं है? कौन ते नहीं है, ए आएगा उसमें। उत्कर्ष शब्द में कौन सा रहेगा? उत रहेगा। उत्कर्ष शब्द में कौन सा है इसमें? उत है। इसमें सर्वाधिक सही चयन करना है इसमें, तो सर्वाधिक यदि अपन बताएंगे तो सरफ, सरफ का पन्नग हो जाएगा, ठीक है।
और साथ में असुर का कौन सा, सिंह का शार्दुल हो जाएगा, ठीक है, समुद्र का अर्णव हो जाएगा, ये रहेगा, बी सही रहेगा। ये रंग दिए हैं, पुष्प का रंग किस कैसा था भी इसमें मेंडल वाले में बैंगनी और सफेद, फली का रंग कैसा था हरा और पीला, बीज का आकार कैसा था भी गोल जुरीदार, फली का आकार कैसा था फूली हुई सिकड़ी हुई। तो ए के साथ तो कौन सा आ रहा है, दो आ रहा है, बी के साथ कौन सा आ रहा है, एक आ रहा है, सी के साथ कौन सा आ रहा है भी तीन आ रहा है, ये रहेगा इसमें डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थैलीसीमिया जीन क्या है भी, एक ऑटोसोम है, ये एलिंग गुणसूत्र है। फ्रांसिस एरिक कॉम्पटन क्रिक के पीएचडी शोध के शीर्षक का चयन कीजिए। अभी हाई लेवल का क्वेश्चन आया, X-ray diffraction polypeptide and proteins. Ganeshwar सभ्यता के अवशेष भैया नीम का थाना में मिले हैं, नया जिला आ गया नीम का थाना। रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना गोविंदराज ने की थी भी ग्यारह सौ चौरानवे में। उसके बाद में ये बताना है आपको कावड़ क्या होती है, लकड़ी की होती है ना कावड़, फड़ किस पे लिखी जाती है, कपड़े पर। पाने क्या होते हैं भी, पेपर होते हैं। मांडना क्या होता है, रंग होते हैं। तो एक के साथ तो चार, ये एक में ही दिया है, सीधा ही आ जाएगा बी ऑप्शन। किस मंत्रालय ने डिजाइन और उद्यमिता पर निर्माण सीबीडी कार्यक्रम लॉन्च किया, तो किसने किया था ये, वित्त मंत्रालय, वाणिज्य से संबंधित। विश्व टीबी 2024 का थीम क्या है भी, थीम क्या है इसका, ये थीम है इसका we can end TB, B रहेगा ऑप्शन। तो ये आपके क्वेश्चन थे जो जीके और।